ओम स्री गनेश आइनमा दोस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 जून गुरुवार के रासी फलक के बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान देना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज कोई महत्पपूर्ण और लाबदाएक सूचना आपको प्राप्त होगी दोस्तो और जानकारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबंदित कई नई उपलब्दियां उत्पन कर सकते हैं जो आपके भविश्य के लिए काफिल लाबदाएक साबित होंगे दोस्तो साथी साथ आज कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामलों के हल होनी की भी आज संभावना है दन के निवेस संबंदित कार्यों पर आज आप विशे सुरूप से ध्यान दें लाबदायक समय आज आज आपके लिए चल रहा है इसका आप भरपूर सद्यों प्योग करें दोस्तो कर्म धर्म वे समाजिक सेवा संबंदित कार्यों के परती आज आपका रुजान रहेगा किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से छानवीन करें इससे आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुत्बा भी बढ़ेगा बच्चों की किसी उपलब्दी से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा अगर घर में सुधार या साज सज्जा संबंदित कोई योजना बन रही है तो वास्तु संबंदित नियमों का भी आप अवश् करें दोस्तों किसी मित्र के मुशीबत के समय में आज आप उसका सहयोग करेंगे जिससे आपको आत्मिक खुसी प्राप्त होगी साथ ही आपका अपने उसूलों और सिद्धान्तों पर अडिक रहना समाज में आपके मान सम्मान में भी विरत दी करेगा बुजुर्गों का और इसने आज आपको प्राप्त होगा रचनात्मक वैधार्मिक क्रिया कलापों के पिरती आज आपका रुज़ान रहेगा जरुतमंदों की साहता में भी आज आपका समय व्यतित होगा चुनोतियों को स्विकार करना आपके लिए उपलब्दी का मार्ग भी आज खोलेगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो आज आप अपने स्वयभाव पर नियंतर रखें क्योंकि कभी कभी वैवार में चड़ चड़ापन आपको अपने लक्षे से भटका सकता ह और किसी से धन संबंदित लेन देन को भी आज इस्तगिधी रखें दोस्तो आपके श्वयभाव में एक कारण ही गुस्सा या उग्रता आने से अचानक ही बनते बनते कामों में विग्न पड़ जाता है इसलिए आत्म अवलोकन करना आवश्चक है और अपनी किसी भी योज स्या को लेकर आज तनाव रहेगा उन्हें मार्ग दर्सन देने की आपको आवश्च रकता है मकान वे गाड़ी से संबंदित काग जादों को आप बहुती अधिक समाल कर रखें उनके खोने या रखकर बूलने की आज संबहवना बन रही हैं दोस्तो अपने खर्चों को सीम डोस्तो अपने स्ववाव में लचीलापन रखें तता रिस्टों की मरियादा का भी आपको द्यान रखनी की आवश्च रकता है दोस्तो संतान की किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहेगी परन्तु आपकी समसदारी वे सूझ बूझ से समस्या का हल भी निकलेगा ध्यान रहें कि भावुकता में आकर कोई भी निर्णे ना लें वैवारिक जश्टी कौन रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तो विरोधी आपके लिए आज कुछ मुस्किलें पैदा कर सकते हैं परन्तु आप अपना आत्म विश्वास बनाए रखें आपको विजयः हांसिल होगी दोस्तो साथी साथ आपको अपनी योजनाओं में आज सफलता प्राप्त करने में कुछ मुश्किलों का भी सामना करना पड़ सकता है जिससे आपका मांसिक तनाओ बढ़ सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो वहवायत जीवन को खुस में बनाने में ही आपकी भूमी का अधिक महत्पपूर रहेगी प्रेम संबंद में किसी प्रकार की खटास उत्पन होनी की संभाव न बन रही है अपने वहवार को आप सैयम रखें दोस्तो अपने प्रते कारे में जीवन साती की सला लेना आपके केई कारे को पूरा करने में मदद करेगा प्रेम संबंदों में भी परिवारे के शुकरती प्राप्त होगी दोस्तो वैस्तता के कारण घर परिवार की देखवाल में उचित समय नहीं दे पा रहे हैं परंतु जीवन साथी आपकी परिसानियों को समझेंगे और आपका पूर्ण सेयोग करेंगे दोस्तो घर के किसी भी मुद्दे को आपस में बैठ कर सांती पूर्ण तरीके से सुल जाएं और माहोल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम भी होंगे और आपके प्रेम जीवन में काफी गहराई आएगी और आपका वैवाएक जीवन काफी खुसनुमा बना रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जापका वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारेच छित्र में कोई भी काम करने से पहले किसी अनुबब व्यक्त हो सकते हैं किसी विशिष्ट व्यक्ति से आज मुलाकात हो सकती है और उसकी सला आपके वैवसाई के लिए अधिक फायदेबंद तथा तरक की दायक रहेगी दोस्तो इसकी बहुत अधिक आवश्यक्ता हैं इस बात का आप जरूर ध्यान रखें नोकरी पेशा व्यक्ति को क से उनको काफी खुसी का अनुबव होगा दोस्तो वैवसाईक पुदेश्यों को लेकर भी आज कोई नजदी की यात्रा संभव हैं अगर किसी नए कारे की शुरूरात की हैं तो अब उसके उचिते पेढ़नाम आपको मिलने शुरू हो जाएंगे नोकरी सेवारत व्यक्ति क के लिए भी कुछ ने अवसर आज बन रहे हैं दोस्तो आपको अपनी मेहनत के अनुबव आज फल दायक पेढ़नाम प्राप्त होंगे परन्तु मार्केटिंग वे भार के कारों को आज इस्तगित रखें किसी नजदी की मित्र की सला पर गंभीरता से विचार करें तोकि यह सला आपके लिए काफी फायदेवन्द साबित हो सकती हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज गला खराब और खासी जुखाम जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं ला परवाई ना करें अपनी दिन चरिया विवस्थित रखें औ और आयरुवेदिक चीजों का भी अधिक से अधिक आप शेवन करें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रूजाना योग करें वयाम करें स्वस्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेशुपई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान श्रेहरी विश्णुजी को आप पीले रंग की मिठाई का भोग लगाएं इसके बाद आप जब भी घर से निकलें उस मिठाई को प्रिशाद सुरूप खाकर घर से निकलें या दोस्तो ऐसा करने से जिस भी कार्र के लिए आप जाएंगे वे कार्रे आवश्य ही सफल होगा और भगवान श्रीहरी विश्णुजी के आशिरवाद से आपके लिए सफल ताके नए नए रास्ते खुलेंगे या दोस्तो जो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशानियों का अंत होगा और आपके समस्त कार्रे बहुत यासनी से बनते चले जैंगे दोस्तो भगवान श्रीहरी विश्णुजी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सची दिल से कमेंट्स बोक्ष में जैस श्रीहरी विश्णुज वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद